नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, यूथ एजुकेशन चैनल में आप सबका स्वागत है। आप इस चैनल में नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और ऑल नोटिफिकेशन बटन दबाइए कि जैसे ही हमारा आने वाला सभी वीडियो आप तक तो आसानी से पहुंच सके। आज इस वीडियो में विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा आठ चैप्टर वन भारत में युरोपीयन प्रजा का आगमन के बारे में पढ़ाई करेंगे। तो बच्चों, पार्ट टू में हम पढ़ चुके हैं कि डच प्रजा के बारे में, भारत पर अंग्रेजों की नज़र के बारे में, फ्रांसीसी के बारे में, बंगाल में अंग्रेजों का व्यापार कैसा था उसके बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सके हैं। आज इस वीडियो में हम प्लासी का युद्ध के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो बच्चों, आप यहाँ पे एक पॉइंट छः की तस्वीर देख सकते हैं, उसमें सिराज उद्दौला की तस्वीर दी गई है। तो मैंने यहाँ पे बॉक्स बनाया है, उसमें एक पॉइंट छः में सिराज उद्दौला की तस्वीर यहाँ पे दी गई है। तो बच्चों, आप शांति से यहाँ पे देख सकते हैं। तो प्लासी का युद्ध कैसे और कहाँ हुआ था वो हम यहाँ पे जानकारी प्राप्त करेंगे। इसी सन सत्रह सौ छप्पन में सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। सिराजुद्दौला सन सत्रह सौ छप्पन में सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना था, जिसकी अंग्रेजों पर धाक थी। सिराजुद्दौला से अंग्रेजों पर धाक थी, जिससे अंग्रेज उसे पसंद नहीं करते थे। सिराजुद्दौला को अंग्रेजों पसंद करते नहीं थे। सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब न रहे, उसके लिए अंग्रेजों ने षड्यंत्र किया और सिराजुद्दौला को विरोधियों को मदद करना शुरू कर दिया। यानी कि सिराजुद्दौला अंग्रेजों को पसंद नहीं था। सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब न रहे, उसके लिए अंग्रेजों ने षड्यंत्र रचा, षड्यंत्र किया और सिराजुद्दौला के विरोधियों को मदद करना शुरू कर दिया। सिराजुद्दौला के कंपनी को आदेश दिया कि कंपनी राज्य की स्थिति में हस्तक्षेप करना बंद करे। यानी कि सिराजुद्दौला की जो कंपनी थी उसको आदेश दिया कि कंपनी राज्य को स्थिति के हस्तक्षेप करना बंद करे। अंग्रेज कंपनी कोठियों की किलेबंदी करना बंद करे। अंग्रेज जो कोठियाँ कंपनी की थी वो किलेबंदी करना भी बंद करे और नियम नियमित कर भरे और कर न, कर जो नक्की किया है वो सही समय पे भरे और शर्तों का पालन करते हुए व्यापार करे और शर्तों जो लगाई गई लगाई गई है उसके हिसाब से व्यापार करे। इस विषय पर दोनों पक्ष समाधान करने के लिए तैयार नहीं थे। ये जो विषय थे उस विषय पर दोनों पक्ष समाधान करने के लिए कतई तैयार न थे, जिससे नवाब ने तीस हजार सैनिकों की साथ लेकर अंग्रेजों की कोठी पर हमला किया। उसी बात से लेकर नवाब ने तीस हजार सैनिकों अपने साथ ले जाते हैं और सैनिकों की कोठी पर हमला कर दिया। नवाब की सेना ने अंग्रेजों को बंदी बना लिया और उनकी जहाजों को घेर लिया। नवाब की जो सेना थी उसने अंग्रेजों को बंदी बना लेते हैं और उसके जहाज़ों को भी घेर लेते हैं। अंग्रेजी सेना ने रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में जवाबी हमला दिया। अंग्रेजी सेना ने रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व यानी कि उसके हस्तक्षेप उसने तुरंत ही हमले के रूप में जवाब दिया। रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला के एक सेनापति मीर जाफर को नवाब बनाने की लालच देकर मदद की, यानी कि रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला के एक सेनापति, उसका नाम मीर जाफर था, मीर जाफर को नवाब बनाने की लालच देकर मदद मांगी और उससे मान लिया और लालच देकर मदद की, मदद मांगी और उसे मना भी लिया। प्लासी के युद्ध में क्लाइव ने सिराजुद्दौला को पराजित करके उसे धोखे से मार डाला। प्लासी के युद्ध के प्लासी का युद्ध जब हो रहा था उसमें क्लाइव ने सिराजुद्दौला को पराजित करके उसे धोखे से मार दिया। भारत में कंपनी की यह पहली लड़ाई थी। भारत में कंपनी की ये सबसे पहली लड़ाई थी जिसमें भारत में अंग्रेजी शासन की शुरुआत होनी थी, जिसमें भारत में अंग्रेजी शासन की सबसे पहले शुरुआत होने वाली थी। इसीलिए यह लड़ाई भारत में इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। इसीलिए यह जो प्लासी की लड़ाई है वो इतिहास के बारे में बहुत महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। इस घटना से भारत का इतिहास बदलता है, यानी कि प्लासी से प्लासी का युद्ध से भारत का इतिहास बदलता है। तो बच्चे हम इतना जाने में देखेंगे, तो इतना जाने में हम देखेंगे, तो इतना जाने में की जानकारी प्राप्त करेंगे। तो प्लासी का नाम कैसे पड़ा उसके बारे में हम ज़्यादा जानकारी प्राप्त करेंगे। तो प्लासी, क्या आप जानते हैं कि प्लासी नाम क्यों पड़ा है? बच्चों हमें प्लासी का नाम कैसे पड़ा है, इसका नाम हम यहाँ से जानेंगे। वास्तव में मूल नाम पलासी है। वास्तव में उसका नाम पलासी है। वहाँ के पलास के वृक्ष पर से इस स्थान का नाम पलासी पड़ा है। वहाँ जब जहाँ पे युद्ध हुआ था वहीं पलास के वृक्ष ज़्यादातर थे। उस स्थल पर प्लासी प्ला, पलास के वृक्ष ज़्यादा थे, उस स्थान पर से प्लासी का नाम पड़ा है। पलास का फूल लाल रंग का होता है। पलास का फूल लाल रंग का होता है। उसका गुलारोल होली के रंगों में उपयोग किया जाता है। उसका गुलारोल होली के रंगों में उपयोग किया जाता है। तो बच्चों हम आगे पढ़ेंगे। तो बच्चों हम यहाँ पे बक्सर की लड़ाई के बारे में जानेंगे। तो बच्चों यहाँ पे विचार कीजिए में है कि विचार कीजिए में प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की जीत हुई होती तो बक्सर की लड़ाई। प्लासी के युद्ध के बाद मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना करके कंपनी ने अपनी इच्छा पूर्ण कर ली। प्लासी का युद्ध खत्म होते ही युद्ध के बाद ही मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना लिया। बना करके कंपनी ने अपनी इच्छा पूर्ण कर ली। कंपनी को ऐसे व्यक्ति की जरूरत थी। कंपनी को ऐसे ही व्यक्ति की जरूरत थी जो उसके इशारों पर काम करे, जो उसको इशारों पर काम करे, ऐसे ही इंसान की जरूरत थी। परंतु कई बातों में मीर जाफर ने कंपनी को विरोध किया। परंतु कई बातें ऐसी थी उसमें मीर जाफर भी कंपनियों का विरोध करता है, जिससे कंपनी ने उसे जवाब पद से हटाकर मीर कासिम को नवाब बना दिया। जिससे कंपनी ने उसे कंपनी मीर जाफर से तंग आकर पद से हटाती है और मीर कासिम को फिर से नवाब बना दिया। नवाब बनने के बाद मीर कासिम कंपनी को परेशान करने लगा। जैसे ही नवाब बनता है कि तुरंत ही मीर कासिम कंपनी को परेशान करने लगता है। ऐसा मालूम होने पर, ऐसा अंग्रेजों को मालूम होने पर ईस्वी सन सत्रह सौ चौसठ में बक्सर की लड़ाई द्वारा उसे पराजित कर मीर जाफर को दूसरी बार बंगाल को नवाब बना दिया। यानी कि मीर कासिम कंपनी को परेशान कर रहा है, ऐसा अंग्रेजों को लगने लगा। इसीलिए इसी सन सत्रह सौ चौसठ में बक्सर की लड़ाई के द्वारा उसे पराजित यानी कि हार आप हार देकर मीर जाफर को दूसरी बंगाल का नवाब बना दिया। इसी सन सत्रह सौ पैंसठ में मीर जाफर की मृत्यु हो गई। इसी सन सत्रह सौ पैंसठ में मीर जाफर की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद क्लाइव स्वयं बंगाल का नवाब बन गया। तुरंत ही मीर मीर जाफ़र की मृत्यु होती है, उसके बाद तुरंत ही क्लाइव स्वयं यानी कि खुद बंगाल का नवाब बन बैठा। इस तरह बंगाल में, बंगाल से शुरू हुआ अंग्रेजी शासन पूरे भारत को किस तरह गुलामी की जंजीर में जकड़ लिया। इसी तरह बंगाल में शुरू हुआ अंग्रेजी शासन पूरे भारत को किस तरह गुलामी की जंजीर में जकड़ लिया। और ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी से आगे बढ़कर पूरे उपमहाद्वीप की शक्तिशाली सत्ता बन गई। इस विषय में बहुत कुछ बातें हम अब आगे के प्रकरण में सीखेंगे। यानी कि इस तरह बंगाल के शुरू हुआ अंग्रेजी शासन पूरे भारत को किस तरह गुलामी की जंजीर में पकड़ लेता है और ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारी कंपनी से आगे, ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी वो एक व्यापारी कंपनी से आगे बढ़कर अब व्यापारी कंपनी रही नहीं थी और बहुत आगे बढ़कर पूरे उपमहाद्वीप की शक्तिशाली सत्ता बन चुकी थी। और इस विषय में बहुत कुछ बारे में हम आगे के प्रकरण में सीखेंगे। यानी कि और भी जो बातें हैं वो इसके बारे में हम आगे के प्रकरण में पढ़ेंगे। तो विचार कीजिए मैं बच्चों हम देखेंगे तो विचार कीजिए मैं। प्लासी के युद्ध और सिराजुद्दौला के मृत्यु के बारे में पुराने समाचार पत्रों में से छपे उनमें से एक पत्र ब्रिटेन से और दूसरा समाचार पत्र पटना से प्रकाशित हो तो उन दोनों समाचार पत्रों का मुख्य समाचार क्या होगा? यानी कि प्लासी के युद्ध दौरान सिराजुद्दौला के मृत्यु के बारे में और पुराने समाचार पत्रों में छपे उनमें से एक ब्रिटेन से और दूसरा समाचार पत्र कहाँ से है? पटना से प्रकाशित हो तो उन दोनों समाचार पत्रों द्वारा मुख्य समाचार क्या होगा, इसके बारे में हम सोचना है। तो बच्चों यहाँ पे स्वाध्याय दिया गया है प्रश्न नंबर एक और दो, तो आपको नोटबुक में नोंद करनी है और एग्जाम के लिए प्रश्नों का उत्तर याद भी करना है। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर चैप्टर एक पूर्ण होता है। बच्चों हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और अन्य फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट करें। Thank you.